पिछले चैप्टर में हमने देखा था कि लिंगवाई यी को बुलाती है और पूछती है कि तुम मेरे घर आओगे क्या। तभी यी बोलता है कि ठीक है, मैं तुम्हारे यहाँ आऊँगा, तुम मुझे बस टाइम बता देना। तो लिंगवाई बोलती है ठीक है तुम आओ, मैं तुम्हें जल्द से जल्द सारी इन्फॉर्मेशंस दे दूँगी करके। और फिर वो अपने ग्रैंडफादर और ग्रैंडमदर की तरफ आगे जाने लगती है। तभी उसकी ग्रैंडमदर पूछती है कि कैसा रहा तुम्हारा कन्वर्सेशन यी के साथ। तो ग्रैंड माँ बहुत ही नर्वस हो रही होती है और पूछती है क्या वो आएगा, क्या वो आएगा करके। तभी ग्रैंडफादर बोलते हैं क्या तुम्हें परवाह है कि वो आएगा कि नहीं आएगा। तभी ग्रैंडमदर बोलती है कि तुम कैसी बातें कर रहे हो और कौन है जो अपनी डॉटर को और अपने ग्रैंडसन को रोज़ मिस करता है। तो ग्रैंडफादर चालाकी से कह देते हैं कि वो मैं नहीं हूँ जो मिस करता है। और तभी ग्रैंडमा को कहते हैं कि तुम हो जो उन्हें हर दिन मिस करती है। तो लिंगवाई बोलती है कि ग्रैंडमा और ग्रैंडपा, मैं ना एक पार्टी जो है घर पे ऑर्गेनाइज़ करने वाली हूँ और उसने प्रॉमिस किया है कि वो घर पे आएगा हमसे मिलने के लिए। तो ग्रैंड मदर जो होती है वो बहुत ही खुश हो जाती है और बोलती है कि ये तो बहुत ही वंडरफुल बात है करके। और अपने हस्बैंड यानी ग्रैंडफादर को बोलती है कि तुमने सुना कि वो आएगा। तभी ग्रैंडफादर बोलते हैं हाँ मैंने सुना कि वो आएगा। तभी लिंगवाई बोलती है कि मुझे ऐसा लगता है कि उसे कुछ भी पता नहीं है हमारे बारे में, तो जब वो आएगा तो आप लोग उसको डरा मत देना ग्रैंडपा, और हम लोग वैसे भी उसके लिए स्ट्रेंजर्स हैं करके। तो ग्रैंडपा जो है वो सिर्फ एक हामी भरते हैं। तभी ग्रैंडमदर बोलती है कि चूँकि तुम अब पार्टी होल्ड करने वाली हो तो मैं तुम्हें सलाह दूंगी कि तुम एक बहुत ही बड़ी वाली पार्टी ऑर्गेनाइज़ करो जिसमें तुम सभी लोगों को बुलाओ, और हमारी फैमिली का टाइम है कि अब हम लोग लोगों को बताएं कि हम लोग भी हैं करके। और वो बोलती है कि लिंगवाई तुम जितने चाहो उतने फ्रेंड्स को बुलाओ, और मैं और तुम्हारे ग्रैंडफादर भी हमारे ओल्ड फ्रेंड्स जो हैं उनको बुलाएंगे, और तुम अपने यंग पीपल जो वो तुम अपना अपना फ़न करना, तुम लोगों को कोई परेशान होने वाली बात नहीं है। और इसी बहाने तभी ग्रैंड मदर जो है वो ये भी बोलती है कि इसी बहाने हम ही से पार्टी के मिडिल में मिल भी लेंगे और उसे अनकंफर्टेबल भी फील नहीं होगा। तो लिंगवाई बोलती है ओके। ग्रैंडफादर बस बैठ के सोच रहे होते हैं। तभी दिखाते हैं कि अब ये Ceo के ग्रैंडफादर का एक रिपोर्ट पढ़ रहे होते हैं और उनका एक मैनेजर आता है और बोलता है कि ये जो है वो ही फैमिली ने आपको पार्टी में इनवाइट किया है करके। तो ग्रैंडफादर को, Ceo के ग्रैंडफादर को बहुत ही ज़्यादा आश्चर्य होता है और वो बोलते हैं कि मिस्टर ही ने मुझे इनवाइट किया है। तो उनका मैनेजर बोलता है कि हाँ, ये पार्टी 2 दिन में है। तो ग्रैंडफादर बोलते हैं ठीक है, मैं वहाँ पहुँच जाऊँगा और वैसे भी बहुत लंबा समय हो गया है, मैंने उसे देखा नहीं है करके। और तभी उन ग्रैंडफादर के हार्ट में कुछ पेन सा होने लगता है, Ceo के ग्रैंडफादर के हार्ट में। तो उनका मैनेजर बोलता है कि मैं डॉक्टर को बुलाता हूँ, लेकिन Ceo का ग्रैंडफादर बोलता है कि नहीं, कोई ज़रूरत नहीं है, मुझे बस तुम थोड़ा सा पानी दे दो। तो मैनेजर उसको बोलता है कि ठीक है सर, मैं आपके लिए पानी लेके आता हूँ। और तभी वो मैनेजर ये भी बोलता है कि अच्छा होगा कि आप हॉस्पिटल जाओ क्योंकि आपकी जो हेल्थ है वो गुड कंडीशन में नहीं है और आपके जो सन एंड ग्रैंडसन है वो भी आपके बारे में वरीड होंगे करके। और तो ग्रैंडफादर बोलते हैं ठीक है, तुम जाओ और अरेंजमेंट्स करो। और तभी वो सोचते हैं कि ऐसा लगता है कि मैं पार्टी भी अटेंड नहीं कर पाऊँगा, तो मैं ऐसा करता हूँ कि मैं अपने जूनियर को मेरे बदले वहाँ भेज देता है। तो वो पूछते हैं, ग्रैंडफादर पूछते हैं कि मैं किसको भेजूँ करके। तो मैनेजर पूछता है कि क्या आपका मतलब आपके ग्रैंडसन से है क्या? तो जो ग्रैंडफादर हैं वो बोलते हैं कि ठीक है, नहीं, मेरे खुद के बेटे को जाने दो करके। फिर क्या होता है कि जो हमारी क्वीन है वो उसका दिखाते हैं कि कैसे उसने अपना मतलब जो है वो भी शो की तैयारी कर रही है और कैसे उसको लोगों ने सिलेंडर किया था वो दिखाते हैं। वो अपना फ़ोन देख रही होती है और तभी वाई भी अपना फ़ोन देख रही होती है और जो वाई है वो गुस्से में आके ना फ़ोन फेंक देती है और वो सोचती है कि मैंने सब कुछ बिगाड़ दिया है और ये जो क्रेज़ी वुमेन है वो क्यों नहीं मेरी बातों का मतलब समझ रही है, उसे क्या ज़रूरत है दूसरों के अफेयर्स में टांग अड़ाने की। और तभी वो सोचती है कि अब मैं क्या करूं, यदि जिन याओ को पता चल गया तो क्या होगा और वो मेरे बारे में क्या सोचेगा, मतलब Ceo को जो पता चल गया तो, और यदि स्कूल में पता चल गया तो मुझे तो वहाँ से सस्पेंड ही कर दिया जाएगा। और प्रोफेसर यिन ने मुझे अभी ही बताया था कि उन्होंने मेरी जो पोजीशन है वहाँ पर सिक्योर करके रखी है मेरी मास्टर स्टडीज़ के लिए, और मेरा जो फ्यूचर है वो बहुत ही प्रॉमिसिंग है, तो मैं यहाँ पर कैसे गिर सकती हूँ, मतलब मैं इसको कहीं भी ख़राब नहीं होने दे सकती। तभी क्वीन बोलती है Ceo को कि ब्रदर क्या कहते हैं, मेरी जो फ्रेंड है वो पार्टी रखने वाली है, तो क्या आप मेरे साथ पार्टी में आ सकते हो? तो Ceo बोलता है कि ठीक है, पार्टी कौन सी पार्टी और कब है? तो क्वीन बोलती है कि 2 दिन में पार्टी है और मेरे ग्रैंड पा जो हैं वो मुझे कुछ लोगों से इंट्रोड्यूस कराना चाहते हैं और फिर ऐसा करके हमारा सोशल नेटवर्क भी आगे बढ़ेगा करके। तो CEO बोलता है ठीक है मैं वहाँ पहुँच जाऊँगा। तभी CEO का फ़ोन आता है और ये फ़ोन यी का आ रहा होता है और यी और रूरू एक जगह पर बैठे होते हैं, रूरू यी की गोद में होता है। तभी यी बोलता है कि फैंग जिन याओ, मैं आज एक पार्टी अटेंड करने जा रहा हूँ 2 दिन के बाद, तो मैं तुम्हारे साथ में डिनर नहीं कर पाऊँगा उस दिन, तो मैं तुम्हें पहले से बता दे रहा हूँ जिससे कि मैं भूल ना जाऊँ करके। तो CEO बोलता है ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं है, तुम अपना ख्याल रखो करके और घर जल्दी जाना। तभी वहाँ पर दिखाते हैं कि जो CEO का ग्रैंडफादर का सन है वो बोल रहा होता है कि मेरे जो फादर है वो मुझे पार्टी में भेजना चाह रहे हैं जिन याओ की वजह जगह पर। तो मैनेजर बोलता है हाँ सर, ये आपको भेजना चाहते हैं कि आपके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी भी होगी कि आप वहाँ के लोगों के साथ में अच्छा रिलेशनशिप बनाए करके। और तभी ये जो उनके ग्रैंड पा का जो ये है बेटा है वो बोलता है कि वैसे भी बहुत लंबे समय से मैंने ही फैमिली को नहीं देखा, वो लोग बहुत ही लो चल रहे हैं और इस बार उन्होंने ऐसे टाइम पे पार्टी भी रखी है और ये लोग जो हैं सिंपल नहीं है, जैसे दिखते हैं वैसे नहीं हैं और मुझे उनको इन्वेस्टिगेट करने की ज़रूरत है करके। तो मैनेजर भी बोलता है ठीक है। फिर रात हो जाती है और दिखाते हैं कि पार्टी शुरू हो रही होती है, सब लोग अपने ड्रिंक्स वगैरह पी रहे होते हैं और तभी लिंगवाई जो होती है वो खड़ी होती है और सोचती है कि अभी तक ये क्यों नहीं आया, उसका सारा ध्यान दरवाजे के बाहर होता है। तभी क्या होता है कि ये आ जाता है और सोचता है कि सब लोग इतने फॉर्मल कपड़े क्यों पहन के आए हैं और क्या मैं बहुत ही कैजुअल कपड़े पहन के आ गया हूँ क्या। तभी लिंगवाई यी को देखती है और वो यी बोलता है कि यी को हाथ देती है और बोलती है कि यी इधर है करके। और जब वो हाथ दे रही होती है तो यी खुश हो जाता है और तभी वो सोचता है कि उसे भी सूट वूट पहनना चाहिए यदि उसे पता होता कि ये फॉर्मल पार्टी है तो करके। और वो सोचता है कि ये बहुत ही एम्बैरेसिंग है और मुझे घर जाने का मन हो रहा है करके। तभी क्या होता है कि लिंगवाई जो है वो आती है और बोलती है कि ये तुम फाइनली आ गए हो। तो ये बोलता है कि मुझे ये जगह के बारे में पता नहीं था तो मुझे आने में लेट हो गया करके। और तभी और वो ये भी सोचता है कि इतने सारे लोगों को मैं फॉर्मल ड्रेस में देख रहा हूँ तो मुझे थोड़ा ऑकवर्ड सा लग रहा है और मैं बहुत ही सिंपली तरीके से तैयार होके आया हूँ करके। तभी लिंगवाई बोलती है कि it's okay, कोई प्रॉब्लम नहीं है, एटलीस्ट तुम यहाँ आ गए हो और चलो अब मेरे साथ चलो।
तो ये बोलता है कि I am sorry, मुझे पता नहीं था कि ये फॉर्मल पार्टी है, नहीं तो मैं भी डिनर सूट पहन के आता था। तो क्या मैं घर जाके वापस बदल के आऊँ? क्या ये बहुत इम्पोलाइट लगेगा दूसरों को कि मैं यहाँ पर सूट नहीं पहन के आया और बाकी सब सूट पहन के आए हैं करके। तो लिंगवाई बोलती है कि मुझे तुमसे अपॉलॉजी करने की ज़रूरत है क्योंकि ये प्राइवेट पार्टी था एक्चुअली, और तो तुम्हें किसी की भी वरी करने की ज़रूरत नहीं है और कपड़ों की वरी करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। How can तो तभी वो बताते हैं कि जो उसके ग्रैंडफादर्स होते हैं, वे जो ग्रैंडफादर रहते हैं वो बहुत ही जोश में आ जाते हैं और बोलते हैं कि यहाँ टेबल रखो, वहाँ पर चेयर्स रखो, यहाँ पर कारपेट रखो, कर्टन्स को ठीक करो, कर्टन्स को बदलो। और तभी जो ग्रैंड मदर है वो भी बोलती है कि ओल्ड मैन, तुम अपने कपड़ों को देखो कि वो कितने होमली हैं और तुम्हें जाके कपड़े चेंज करने चाहिए, तुम बहुत ही इनफॉर्मल लग रहे हो और तुम ठीक नहीं लग रहे हो। और तभी वो ये भी बोलती है कि लिंगवाई ने तुम्हारे लिए ड्रेस चुना था, जाओ उस ड्रेस को जाके पहनो करके। तो दोनों हस्बैंड वाइफ जाते हैं और अपने कपड़ों को बदल के आते हैं। और तभी लिंगवाई सोच रही होती है कि ग्रैंडपा और जो ग्रैंड माँ है वो कितने पिकी हैं हर चीज़ को लेके, और तभी ये पार्टी जो है वो इस तरह से टर्न आउट हो गई है करके। तभी ये पूछता है कि क्या हुआ, क्या तुम्हें कुछ प्रॉब्लम हो रही है, तुम्हें कहीं अनकंफर्टेबल लग रहा है? तो लिंगवाई बोलती है नहीं नहीं, मैं ठीक हूँ, तुम्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है और तुम्हें बाहर वापस जाके कपड़े चेंज करने की भी ज़रूरत नहीं है। ग्रैंडफादर के कुछ ओल्ड सूट्स हैं जो उनके यंग एज के थे, तो तुम उन्हें पहन सकते हो यदि तुम्हें कोई ऐतराज़ ना हो तो। और ये जो उनका साइज़ है वो भी तुम्हारे ही जैसा साइज़ है और वो बिल्कुल आउटडेटेड भी नहीं है, तो क्या तुम ट्राई करना चाहोगे? तो ये बहुत खुश हो जाता है और बोलता है क्या वो तुम्हारे ग्रैंडफादर के क्लोथ्स हैं, क्या वो ठीक होगा, मैं उनके कपड़े पहनूंगा तो उन्हें बुरा तो नहीं लगेगा करके। तभी लिन वाई बोलती है कि जो ग्रैंडफादर है अब वो इन कपड़ों को नहीं पहनते और अब ये कपड़े बस ऐसे ही रखे रहते हैं और उन्हें बहुत खुशी होगी कि यदि तुम उनके कपड़े पहनोगे तो। तो ये बोलता है ठीक है, फिर तुम उनको मेरी तरफ से thank you कह देना। और फिर लिंग वाई जो है यी का हाथ पकड़ती है और उसको ले जाती है और बोलती है कि चलो मेरे साथ चलो, और दोनों बहुत क्लोज क्लोज चल रहे होते हैं। तभी कुछ लोग देखते हैं और सोचते हैं कि लिंगवाई जिस लड़के का हाथ पकड़ी हुई है वो कौन है करके। और तभी दूसरा आदमी बोलता है कि ऐसा उनको देख के लगता है कि वो दोनों एक दूसरे के काफ़ी क्लोज़ है। और तभी एक औरत बोलती है कि मैं सोच रही थी कि इन लोगों ने इतनी बड़ी पार्टी सडनली क्यों रखी है करके, तो क्या ये कहीं ऐसा तो नहीं कि लिंगवाई की मैरिज <coughs> प्लानिंग करने के लिए ये पार्टी को रखा गया हो करके। और तभी दो लोग और बात करते हैं कि किस पावरफुल फैमिली का होगा यह आदमी और ये जो है वो बहुत ही अनफैमिलियर लग रहा है करके। और क्या अपने लिंगवाई जो है वो अपना रिटायरमेंट अनाउंस करेगी और शादी करेगी क्या? और वैसे भी वो जो है वो आखिरकार एक अकेली रिच फैमिली की लड़की है, तो मे बी वो शायद रिटायरमेंट लेके शादी कर ले। तभी कोई आके बोलता है कि ये एक फॉर्मल पार्टी है, तुम लोग कुछ ज़्यादा ही सोच रहे हो। और तभी दूसरे लोग भी बोलते हैं कि लेकिन ये पार्टी जो है वो बहुत ही सडन हुई है, तो तुम लोगों को क्या लगता है। और तभी जो याओ होती है वो अपने भाई के साथ इस फैमिली में आई होती है और वो अपने भाई को बोलती है कि आप मुझे यहाँ पर क्यों लेके आए हैं। तो उसका भाई गुस्सा हो जाता है और बोलता है तुम क्या कहना चाहती हो फिर से बोलो। और तभी याओ बोलती है कि ठीक है, आपने मुझे यहाँ पर बुलाया है जिससे कि मैं जिन याओ और लिंगवाई से अपोलॉजी करूँ, यानी माफ़ी मांगूँ। तो जो याओ का भाई होता है वो बोलता है कि तुम्हें मिस्टर जिन याओ और लिंगवाई से और मिस क्वीन से सबसे माफ़ी मांगनी होगी। और तभी लड़की बोलती है ठीक है, मुझे इन सबसे माफ़ी मांगनी होगी और मैं बहुत ही अनरीजनेबल और इरेशनल बिहेव कर रही थी और मुझे ऐसा सब नहीं कहना चाहिए था करके। तो उसका भाई, याओ का भाई जो होता है वो खुश हो जाता है कि लड़की को अपनी गंदी गलती का पता, मतलब एहसास है करके, और बोलता है कि ठीक है तुम सिंसियरली उनसे माफ़ी मांग लेना और नहीं तो नहीं मांगोगी तो मैं तुम्हारे जितने भी क्रेडिट कार्ड्स हैं सबको फ्रीज कर दूँगा और जो मॉम है उनको भी तुमको कुछ भी देने से मना कर दूंगा। तो बंदी बोलती है कि ठीक है मैं उनसे अपोलॉजी कर लूँगी करके। और तभी जो ये है याओ का भाई है वो बोलता है कि मैंने अपने लोगों को बोल के जितने भी हॉट सर्च थे और कमेंट्स थे उनको डिलीट करा दिया है, बट उसका अभी भी थोड़ा ना थोड़ा इन्फ्लुएंस तो अभी भी है। और ये भी बोलता है कि यदि अगली बार तुमने ऐसा किया तो मैं तुम्हारा अकाउंट भी बैन करा दूंगा। याओ बड़ी उदास हो जाती है और चिल्लाने लगती है कि मुझे जो है आप कह रहे हो कि मैं मिस वाई के साथ बाहर घूमना फिरना बंद कर दूं और करके, तो ये याओ का भाई बोलता है हाँ तुम मिस वाई के साथ घूमना बंद कर दो और अपने स्टडीज़ के ऊपर ध्यान दो, और तुम इस बार भी यदि फेल हुई ना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। और तभी याओ बोलती है ठीक है ठीक है, अब तुम बस करो करके, आपको कुछ आइडिया भी है कि कितना लेट हो गया है इन सब चीज़ों के लिए। और ऐसा कह के वो भाग जाती है। और तभी याओ का भाई सोच रहा होता है कि होपफुली ये लड़की जो है उसकी बातें सुने और उन लोगों से अपोलॉजी कर ले करके। तभी बहुत सारे लोग गॉसिप करने लगते हैं और लिन वाई और यी वापस आ चुके होते हैं और यी ने इस बार सूट पहना होता है, वो सूट में अच्छा दिख रहा होता है, लेकिन उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा होता है कि लोग उसकी तरफ ऐसे क्यों देख रहे हैं। तो वो लिन वाई से बोलता है क्या मेरे कपड़े जो हैं वो बहुत फ़नी लग रहे हैं मेरे पे क्या, या मेरे फेस पे कुछ है और सारे लोग मुझे क्यों देख रहे हैं। तो लिन वाई बोलती है कि तुम एकदम परफेक्ट लग रहे हो और तुम्हारा डिनर जैकेट जो है वो तुम पे बहुत सूट भी कर रहा है, तो तुमको किसी को भी माइंड करने की ज़रूरत नहीं है और तुम्हारे को सबका प्यार और अटेंशन मिलेगा जब तुम्हारा मूवी रिलीज़ हो जाएगा। तो तुम्हें अपना हाथ हमेशा ऊपर रखना चाहिए और हमेशा सेंटर का अटेंशन गेन करना चाहिए करके। तो ये बोलता है ओके ओके, और दोनों फिर हंसते हुए बात करने लगते हैं। लिंगवाई यी को हाथ से पकड़ी होती है। तभी ये सोच रहा होता है कि ये क्या ठीक होगा जिस तरीके से लिंगवाई ने उसका हाथ पकड़ा हुआ, मतलब वो दोनों इतने क्लोज़ हैं, और या फिर मुझे इल्यूजन हो रहा है कि मैं ही होस्ट हूँ फैमिली का करके। तभी लिंगवाई पूछती है क्या तुम हंगरी हो, क्या तुम्हें प्यास लगी है, क्या तुम कुछ खाना चाहते हो, क्या मैं तुम्हारे लिए कुछ लेके आऊँ। तो ये बोलता है ठीक है तुम मेरे लिए कुछ लेके आओ। तो लिंगवाई बोलती है ठीक है तुम नर्वस मत होना, तुम इसको अपने ही घर जैसा समझो और मैं तुमको बाद में अपने ग्रैंड पा और ग्रैंड मदर से मिलवाऊंगी। तो ये जो है वो ओके तो बोल देता है, लेकिन उसे समझ में नहीं आता कि लिंगवाई के ग्रैंड पेरेंट्स से उसको क्यों मिलना है। और तभी उसको वो अपने मन में सोचता है कि मुझे बहुत पैनिक फील हो रहा है ये सब सोच के, और मुझे लगा था कि यहाँ पर क्रू के लोग होंगे, लेकिन यहाँ पर क्रू के ही नहीं और दूसरे लोग भी हैं। और ये भी सोचता है कि मैं तुम्हारी फैमिली से क्यों मिल रहा हूँ, आखिरकार क्या चल रहा है। और तभी उसके मन में एक विचार आता है कि ऐसा तो नहीं कि लिंगवाई उसको पसंद करती है। और तभी वो बोलता है अरे ये क्या प्रॉब्लम है और मैं ये ऐसा सब कैसे सोच सकता हूँ करके। दूसरी तरफ दिखाते हैं कि लिंगवाई के जो ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं वो बैठे हुए यी का इंतज़ार कर रहे होते हैं और बोलते हैं कि वो अभी तक क्यों नहीं आया। और ग्रैंड फादर पूछते हैं उनके बटलर से कि क्या वो आ गया है। और तभी जो ग्रैंड मदर होती है वो भी आगे पीछे चल रही होती है और वो सोच रही होती कि क्या वो आ नहीं गया है और अब आ गया है तो यहाँ क्यों नहीं आया है और वो आ रहा है या नहीं आ रहा है। उसके मन में बहुत सारे सवाल चल रहे होते हैं। तभी ग्रैंडफादर बोलते हैं कि तुम इस तरह मेरे सामने चलना बंद करो, मुझे जो है तुम्हारे इस तरह के चलने से चक्कर जैसे आ रहे हैं। तो ग्रैंड मदर एकदम से चिढ़ जाती है और बोलती है कि तुम कौन होते हो मुझे ऐसा बोलने वाले, तुमने मेरे से ज़्यादा चाय पी है और अब और तुम इतना ही नहीं 5 से 6 बार टॉयलेट भी गए हो। तभी उनके दरवाजे पर नॉक नॉक होता है। तो ग्रैंडफादर ग्रैंड मदर जो है अपनी अपनी पोजीशन ले लेते हैं और बैठ जाते हैं और बोलते हैं कि अंदर आओ करके। तो दरवाज़ा पुश होता है और दोनों ग्रैंडफादर ग्रैंड मदर देखते हैं और नर्वस भी हो रहे होते हैं, लेकिन वहाँ पर ये नहीं होता, उसकी जगह पे दूसरा आदमी होता है और वो बोलता है कि मिस्टर ही मिस ही आपको गुड इवनिंग और मैं फैंग जैंग हूँ करके। ये हमारे Ceo के अंकल हैं। तो जो Ceo के अंकल ये जो हैं वो बोलते हैं कि जो मेरे फादर हैं उनको अच्छा नहीं लग रहा था तो मैं उनके बिहाफ में यहाँ पार्टी अटेंड करने आया हूँ। तो ग्रैंडफादर और ग्रैंडमदर ना बहुत ही सैड हो जाते हैं, उनको बहुत डिसअपॉइंटमेंट फील होता है क्योंकि वो इसका नहीं वेट कर रहे थे। लेकिन फिर भी वो उसको बुलाते हैं और बोलते हैं कि आओ तुम यहाँ आके बैठो करके। तभी क्या होता है, दूसरी तरफ क्वीन और Ceo भी आ चुके होते हैं और देख रहे होते हैं। तभी क्वीन बोलती है कि ब्रो मेरी जो सिस्टर है वो इसी तरफ आ रही है और चलो हम चलते हैं, उन्हें हेलो कह के आते हैं। तो Ceo सबको बोलता है कि उसे जाना पड़ेगा करके। तभी Ceo आगे बढ़ता है और देखता है कि ये भी इस पार्टी में है और ये भी Ceo को देखता है। दोनों एक दूसरे को देखते हैं, लेकिन ये लिंगवाई के साथ होता है और लिंगवाई का हाथ यी के हाथ में होता है। और तभी Ceo को जो है वो ये देख के बहुत ही फ्रीज सा हो जाता है। तो क्वीन पूछती है कि ब्रो क्या हुआ, तुम एकदम से फ्रीज क्यों हो गए? और क्वीन को समझ में नहीं आता है, वो दोबारा Ceo को बुलाती है। अब दोनों Ceo और यी एक दूसरे के आमने सामने आ जाते हैं और तभी Ceo बोलता है कि तुम यहाँ कैसे, और यी बोलता है कि तुम यहाँ कैसे। और तभी Ceo बोलता है कि अरे तुमने आज सूट पहना है। तो यी बोलता है क्या ये अच्छा दिख रहा है, क्या मैं फ़नी दिख रहा हूँ क्या? तभी ये जो अपने मन में बोलता है कि पता नहीं क्यों मुझे वियर्ड सा फीलिंग आ रहा है करके, और मैंने कभी भी ऐसे फॉर्मल कपड़े नहीं पहने हैं। तो CEO आगे बढ़ता है और यी की टाई को ठीक कर देता है और बोलता है कि ये तुम पे सूट करता है करके। तो CEO बोलता है कि तुम इसमें अच्छे दिख रहे हो। और फिर तभी ये CEO बोलता है कि मुझे नहीं लगा था कि मैं तुमसे यहाँ पर मिलूँगा। और ये बोलता है मुझे भी नहीं लगा था कि मैं यहाँ पर तुमसे मिलूँगा। और तभी लिंगवाई बोलती है कि मुझे लगा था कि ये क्रू की पार्टी होगी। और फिर दोनों लड़कियाँ इन दोनों लड़कों को देखने रहती है। और क्या होता है फिर तो वो पूछती है कि तुम लोगों ने यहाँ आने से पहले डिनर किया था क्या? और तभी वो ये भी सोचती है कि नहीं, वो लोग मतलब हम लोग वैसे भी यहाँ पर डिनर सर्व करने ही वाले हैं और क्या है अभी 2 मिनट हो, ऑलरेडी 2 मिनट्स लेट हैं और ग्रैंड पा और ग्रैंड मदर जो हैं अभी वो बहुत ही ज़्यादा चिंतित हो रहे होंगे करके। तो लिंगवाई बोलती है कि चलो हमको चलना चाहिए। तभी CEO पूछता है कि तुम कहाँ जा रहे हो, और अपने मन में सोचता है कि तुम दोनों कैसे एक दूसरे के इतने क्लोज़ हो। और तभी लिंगवाई बोलती है कि मैं यी को अपने ग्रैंड पेरेंट्स से मिलाने ले जा रही हूँ और आप अपने आप को यहाँ पर आराम से कंफर्टेबल फील कीजिए। तभी CEO बोलता है क्या मैं उन्हें ज्वाइन कर सकता हूँ, क्योंकि हम भी मिस्टर ही और मिसेस ही को मिलने के लिए आए हैं करके। जो यी होता है वो सोचता है कि ये ठीक ही है एक तरीके से सीनियर से मिलने के लिए, क्योंकि मुझे भी बहुत अनईजी सा फील हो रहा है और मुझे पता नहीं है कि वो लोग कैसे होंगे और मैं कैसे इनको रिफ्यूज़ भी करूँ, और यदि जिन याओ मेरे साथ आएगा तो ये मेरे लिए थोड़ा इजी हो जाएगा। तो लिंगवाई थोड़ा सा हेजिटेट करती है, फिर भी बोलती है ठीक है। और तभी क्वीन बोलती है कि सिस्टर आप क्या हेजिटेट कर रही हो, मैंने भी ग्रैंड पा को और ग्रैंड माँ को नहीं देखा है तो मैं भी चल रही हूँ। तो एक्चुअली जाने वाले दो ही लोग थे, लेकिन अब बहुत सारे लोग हो जाते हैं। और तभी लिंगवाई सोच रही होती है कि मुझे कोई तरीका निकालना पड़ेगा कि ग्रैंड माँ और ग्रैंड पा को यी के साथ बात करने के लिए काफ़ी सारा समय मिले। तभी दूसरे लोग भी देखते हैं कि लिंगवाई जो है वो इन लोगों से बात कर रही होती है और ये चारों मिलके एक ग्रुप में बात कर रहे होते हैं। और तभी जो मिस्टर याओ हैं वो भी देखते हैं कि लिंगवाई वहाँ पर और मिस याओ को हाथ पकड़ के ले जा रहे होते हैं। और तभी मिस याओ बोलती है कि मेरा हाथ छोड़ दो, मेरे हाथ में दर्द हो रहा है, मुझे पता है कि कैसे चलना है, मुझे खींचने की ज़रूरत नहीं है। तभी लिंगवाई बोलती है कि मुझे जहाँ तक याद है कि मैंने मिस याओ को इस पार्टी में नहीं बुलाया था करके। तो CEO और जो यी है वो भी थोड़ा सा देखने लगते हैं कि आखिर हो क्या रहा है, और उन लोगों के सिर के ऊपर क्वेश्चन मार्क भी बने होते हैं। और तभी याओ बोलती है कि मैं खुद भी यहाँ नहीं आना चाहती थी। तो याओ का भाई ना थोड़ा गुस्सा हो जाता है, उसको तिरछी नज़र से देखता है और बोलता है कि मैं यहाँ इसको लेके आया हूँ जिससे कि लिंगवाई ये तुमसे अपोलॉजी कर ले, और इसने अपनी गलती पे भी रिफ्लेक्ट किया है घर में बैठ के।
तो ये तुम लोगों से अपोलॉजी करना चाहती है। और तभी मिस्टर याओ ये भी बोलते हैं कि मैंने देखा है कि जिन याओ जो है और क्वीन जो है वो सब यहीं हैं, तो क्या तुम लोग एक चांस दोगे मेरे खातिर, मतलब मिस याओ को माफ़ करने का। तो जो याओ होती है वो अपने भाई को देखती है और उसका भाई जो है वो उसको देखता है और आंखों से सिग्नल करता है कि अब उसका टाइम आ गया और जाके वो अपोलॉजी करे। तो याओ बोलती है कि मुझे माफ़ करना, मुझे ऐसे किसी का सामान नहीं लेना चाहिए था और मुझे ऐसे शब्द भी नहीं बोलने चाहिए तो, और ना ही मुझे ऐसा कुछ कमेंट्स इंटरनेट पे करना चाहिए था। तो जो लिंगवाई होती है वो जल्दी जल्दी इनको निपटाना चाहती है, तो वो हल्के में बोल देती है it's okay, अब हमारा टाइम मत वेस्ट करो। तो मिस्टर याओ बोलते कि लिंगवाई जो युआन है वो सच में तुमसे सिंसियरली अपोलॉजी कर रही है। तो लिंगवाई बोलती है ये सिंसियर अपोलॉजी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, पर हमें ज़रा स्पेयर कर दीजिए, हमें ये स्क्रिप्ट वाली और एक्टिंग वाली अपोलॉजी की कोई ज़रूरत नहीं है। और ये ऐसा लगता है कि ये कोई स्क्रिप्ट की लाइनें याद करके आई है और यहाँ पर बोल रही है और हमको कुछ काम है इसलिए हमें छोड़िए, हम लोग जा रहे हैं करके। तभी लिंगवाई और यी जाने लगते हैं और Ceo देखता है कि सब जा रहे हैं तो वो भी बोलता है कि मिस्टर याओ मैं तुमको आगे फिर कभी मिलूंगा, मैं भी चलता हूँ। लेकिन जो याओ रहती है उसे बड़ा गुस्सा आता है, वो बोलती है कि ये पहली बार था जो मैंने किसी से सिंसियरली अपोलॉजी करी थी, तो ये लोग मेरे साथ ऐसा क्यों कैसे कर सकते हैं। और अपने भाई को बोलती है कि तुमने देखा उन लोगों ने मेरे साथ कैसा व्यवहार किया करके। उसका भाई उसका मुंह ही बंद कर देता है और उसको एकदम से अपने पास करके देखने लगता है उन लोगों को जाता हुआ। अब ये चारों जा रहे होते हैं, याओ अपने मन में कुछ सोच रही होती है, लिंगवाई और यी एक साथ होते हैं और तभी याओ को लगता है कि ये दोनों कब एक दूसरे के इतने क्लोज आ गए थे और ये सोचती है कि ये थोड़ा सा अजीब है करके। और तभी ग्रैंडफादर और ग्रैंड मदर सोचते हैं कि ये कितना इडियट इंसान है। और लिंगवाई जो है अब वो बड़ी भी हो गई है और वो टॉल है और ये बोलते हैं कि मुझे उससे मिले हुए काफ़ी टाइम हो गया। ये सब ना Ceo के अंकल बोल रहे होते हैं और ग्रैंडफादर और ग्रैंड मदर अपने मन ही मन में सोच रहे होते हैं, मुंह फुलाए हुए कि ये आदमी का अभी तक बोलना ख़त्म क्यों नहीं हो रहा और ये यहाँ से क्यों नहीं जा रहा। और तभी ये Ceo के अंकल बोलते हैं कि मुझे नहीं लगा था कि लिंगवाई जो है वो इतना टफ जॉब चुनेगी और एक एक्ट्रेस बन जाएगी। और ये भी बोलता है कि ये बहुत ही डिफ़िकल्ट होगा एक यंग लेडी के लिए इस इंडस्ट्री में सर्वाइव करना। तो ये दोनों बुढ़ा बुढ़ी अपने मन में सोचते हैं कि ये तुम्हारा बिजनेस नहीं है, तुम यहाँ से जाओ, कहीं भी जाओ, बाहर में जाओ करके। लेकिन वो इसके मुंह पे नहीं कह सकते, तो वो सिर्फ मुस्कुराते रहते हैं। तभी CEO का भाई जो है वो बोलता है कि जो मेरा बड़ा सन है, बेटा है, और उसको भी इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में ज्वाइन करने का मन है, तो मैं चाह रहा था कि मैं किसी दिन उसको लिन वाई से मिलाऊं करके। तभी ना दरवाजे पर नॉक होता है और दोनों बुड्ढा बुड्ढी बड़े एक्साइटेड हो जाते हैं और बोलते हैं ठीक है कोई आओ। तभी लिंगवाई आती है और बोलती है कि ग्रैंडफादर ग्रैंडमदर हम लोग आ गए हैं। तो ग्रैंड मदर जो है बहुत ही एक्साइटेड होती है और बोलती है ठीक है ठीक है, अंदर आओ अंदर का आओ करके। और फिर जल्दी से ग्रैंड मदर बोलती है कि मिस्टर फैंग हमें एक्सक्यूज़ करिए, हमारे एक इम्पॉर्टेंट गेस्ट आए हैं, हमें उनसे मिलना है और हम आपसे बाद में बात करेंगे। तो जो ये CEO का अंकल है वो बोलता है ठीक है मैं आपसे बाद में मिलूँगा। और तभी ये दोनों हस्बैंड वाइफ सोच रहे होते हैं ग्रैंड पेरेंट्स की इसको हमने अब डिसमिस कर दिया फिर भी ये नहीं जा रहा है, इसकी चमड़ी कितनी मोटी है कि ये यहीं बैठा हुआ है। तभी लिंगवाई बोलती है कि ग्रैंडपा ग्रैंडमा ये है जो है वो यी है करके। और लिंगवाई ये बताती है कि ये मेरे ग्रैंड पेरेंट्स है। तो जो ग्रैंड मदर होती है वो यी को देख रही होती है, ग्रैंडफादर भी यी को ही देख रहे होते हैं। तो यी को बहुत नर्वसनेस फील होती है और वो बोलता है हेलो मिस्टर ही और हाय मिसेस ही। लेकिन ग्रैंड पेरेंट्स कुछ भी जवाब नहीं देते और वो लोग लगातार यी को देख रहे होते हैं। और तभी लिंग वाई बोलती है कि ग्रैंडपा और ग्रैंड मदर आप लोग कुछ कहते क्यों नहीं करते। तो ये दोनों जो हैं बुढ़ा बुढ़ी अपनी रियलिटी में वापस आ जाते हैं क्योंकि ये लोग तो खो ही गए थे यी को देख के। और तभी ग्रैंड मदर बोलती है कि अरे कितना अच्छा बच्चा है, कितना अच्छा बच्चा है, इधर आओ करके। वो यी को अपने पास खींच लेती है और बोलती है इधर बैठो, और यी को बिठा देती है। और यी जो है उसका नर्वसनेस में बुरा हाल हो रखा होता है। तभी ग्रैंड मदर बोलती है कि ये क्या तुमको भूख लगी है, क्या तुम कुछ खाओगे, क्या तुम कुछ पियोगे। और तभी ग्रैंडफादर बोलते हैं कि तुम्हें चाय पीना चाहिए। तो ये बोलता है thank you करके। और फिर ग्रैंड मदर बोलती है कि तुमको यहाँ आने में थकान तो नहीं हो गई करके, तुम कितने दुबले पतले लग रहे हो, क्या तुम ठीक से रोज़ खाना नहीं खाते हो। और ये सोच रहा होता है कि आखिरकार उसके साथ हो क्या रहा है। और लिंगवाई अपने मन में सोच रही होती है कि जहाँ तक मुझे याद है हमने एग्री किया था कि हम हर चीज़ को थोड़ा ना थोड़ा स्लो तरीके से लेंगे, नहीं तो यी को डर लग जाएगा। और लेकिन ये लोग को देखो ये किस तरीके से पेश आ रहे हैं। तभी जो CEO का अंकल है वो आवाज़ निकालता है और तभी इन लोगों को याद आता है कि एक आदमी और भी यहाँ पर मौजूद है। लिंगवाई उसकी तरफ देखती है और तभी फिर से नॉक नॉक होता है और इस बार CEO और वो मिस क्वीन जो है वो आते हैं और मिस्टर ही और मिसेस ही को ग्रीट करते हैं। लेकिन CEO जो है अपने अंकल को देख के थोड़ा चौंक जाता है, उसका अंकल भी CEO को देख के थोड़ा चौंक जाता है। दोनों एक दूसरे को देख रहे होते हैं।
और CEO सोचता है कि क्या बोलूं, तो वो बोलता है गुड इवनिंग अंकल करके। चूँकि अंकल और CEO का रिश्ता अच्छा नहीं है तो वो एक दूसरे को अभी तक देख ही रहे हैं, लेकिन CEO फिर भी कर्टसी के लिए उन्हें गुड इवनिंग कह देता है। और अंकल बोलते हैं कि अरे वाह, ये कितना सरप्राइज़ है कि तुम भी यहाँ हो और मुझे लगा नहीं था कि तुम यहाँ पर आओगे करके। और फिर जो CEO के अंकल हैं वो सोचने लगते हैं कि जो उसके फादर हैं वो कैसे हैं, वो अपने इस लड़के का भाग्य बनाए बिना मानेंगे नहीं और उन्होंने इसको भी यहाँ पार्टी में आने की इजाज़त दी है करके। तभी क्वीन बोलती है कि अंकल मुझे नहीं लगा था कि मैं आपको यहाँ पर देखूंगी और मुझे लग रहा था कि मैं जिन याओ के साथ आपको किसी दूसरे दिन आके विज़िट करूंगी करके, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आप बहुत ही ज़्यादा बिज़ी हैं, आप तो जिन याओ से भी ज़्यादा बिज़ी हैं, इसलिए आपके पास हम लोगों के लिए कोई टाइम नहीं है। ऐसा करके क्वीन जो है वो हंसते हंसते ये कहती है और बोलती है कि आप जो है बहुत ही एनर्जेटिक लग रहे हैं, यंग पीपल से भी ज़्यादा एनर्जेटिक है, पर आप केयरफुल रहिए और अपने बॉडी को ज़्यादा स्ट्रेस मत दीजिए या काम को स्लो लीजिए। तो अंकल को बड़ा बुरा लगता है, वो अपने मन में सोचते हैं कि ये लड़की कितनी अनोइंग है और ये जो लड़की है वो क्वीन फैमिली की लड़की है। तभी अपने मन में ख्याल आता है उसको कि क्यों ना मैं अपने बड़े बेटे को लिंगवाई के साथ जुड़वा दूं और जो लिंगवाई है वो वैसे भी काफ़ी पावरफुल फैमिली से है करके, और ये जो जिन याओ है वो जो है एकदम यूज़लेस है और उसने यूज़लेस क्वीन फैमिली के साथ अपना रिश्ता किया है और वो क्या ही इसको हेल्प कर पाएंगे। तभी एक खाना आता है जो डायरेक्ट ग्रैंड माँ के हाथ में होता है और वो बोलती है कि ये पाइनएप्पल पेस्ट्री है और ऐसा कह के यी के मुंह में डालने ही वाली होती है। और तभी ग्रैंड माँ जो है वो यी को पेस्ट्री खिला रही होती है और ग्रैंडफादर जो है वो यी को चाय परोस रहे होते हैं और यी को कुछ समझ में नहीं आ रहा होता है कि क्या करे, वो एकदम सैंडविच सा बन चुका होता है। और तभी ग्रैंडफादर बोलते हैं कि ये वाली जो चाय है वो बहुत अच्छी है करके, तुम इसको पियो। तो ये ग्लब ग्लब करके वो चाय पी जाता है। और तभी ग्रैंड मदर पूछती है कि कैसा था और ग्रैंडफादर पूछते क्या वो अच्छा था, तो ये बोलता है कि हाँ हाँ सब अच्छा था और काफ़ी अच्छा था करके। और तभी ये अपने मन में सोच रहा होता है कि क्या मैंने कुछ इम्पोर्टेंट सा मिस कर दिया है। और तभी उसको याद आता है कि जो जिन याओ यानी CEO है उसने किसी को अंकल बुलाया था, तो क्या कोई और भी इस रूम में है करके। और तभी जो लिंगवाई होती है वो सोचती है कि कुछ नहीं, इस कमरे में बहुत हवा है। और ये दोनों बूढ़ा बूढ़ी ने यी को सैंडविच बनाया रखा होता है। और जो ये होते हैं CEO के अंकल होते हैं वो CEO को और क्वीन को तिरछी नज़रों से देख रहे होते हैं। तो लिंगवाई बोलती है कि ग्रैंडपा और ग्रैंडमा, और जिन याओ और क्वीन भी यहाँ पर है करके, और वो लोग आपको हाय कहना चाहते हैं। तभी ग्रैंडफादर और ग्रैंड मदर का ध्यान जाता है, वो बोलते हैं ओह करके। और ये ग्रैंड मदर बोलती है कि अब जो क्वीन है वो काफ़ी मैच्योर हो गई है, बड़ी लेडी बन गई है, तो thank you हमें यहाँ पर आने के लिए, विज़िट करने के लिए। और आजकल के जो यंग बच्चे हैं वो थोड़ा अनफैमिलियर से दिखाई देते हैं। तभी क्वीन बोलती है कि हाँ, काफ़ी समय हो गया है जब मैंने आपको लास्ट देखा था, मिस्टर ही एंड मिसेस ही, और आप लोग बहुत ही फिट एंड अमेजिंग दिख रहे हैं। तभी CEO अपने आप को इंट्रोड्यूस कराता है कि मेरा नाम जिन याओ है और मेरे फादर जो हैं उनका नाम फैंग है करके, और वो आप लोगों को कई बार मेंशन भी करते हैं। और बोलता है कि मैं यहाँ पर क्वीन के साथ आया हूँ, वो आपको यहाँ पर ग्रीट करना चाहती थी, तो मैंने सोचा कि मैं भी आके आप लोगों को रिस्पेक्ट दे के जाऊँ। तो ग्रैंड मदर हंसती हुई बोलती है कि ठीक है। और तभी वो सोचते हैं कि फैंग जैंग भी हियर है, और यहाँ पर CEO को लगता है कि अंकल भी यहाँ है, और अंकल को लगता है कि उनका जो ये है नेफ्यू है वो भी यहाँ पर है करके। और तभी वो जो उनका अंकल है वो बोलता है कि तुम लोग जो हो ओल्ड पीपल का बहुत ही केयर करते हो। और वाकई में जो फैंग फैमिली के बच्चे हैं वो काफ़ी कंसिडरेट हैं इस मामले में। तभी उसके CEO के अंकल पूछते हैं कि क्या मैं जान सकता हूँ कि ये जो यंग मैन है जो आपके बाजू में बैठा हुआ है वो कौन है, यानी वो यी के बारे में पूछ रहा होता है। और तभी यी को लगता है कि मैं अपने आप को कैसे इंट्रोड्यूस कराऊँ, और उसे बहुत ही ऑकवर्ड सा फील हो रहा होता है। तो और ग्रैंडफादर और ग्रैंड मदर भी देख रहे होते हैं और उनका भी मन नहीं होता है इस आदमी को कुछ जवाब देने का। तो क्या कहते हैं, CEO आगे बढ़ के बोलता है कि ये मेरा दोस्त है करके। और तभी लिंगवाई बोलती है कि ये हमारी इंडस्ट्री का न्यू कमर है और हम लोग एक दूसरे के साथ अच्छी जान पहचान बढ़ा रहे हैं करके, और आप शायद इसको नहीं जानते होंगे करके। और तभी ये अंकल हंसते हैं और बोलते हैं कि हाँ हाँ, ये गुड लुकिंग है, डिसेंट यंग मैन है और इसका तो प्रॉमिसिंग फ्यूचर भी है। और अपने मन में सोचते हैं कि बेसिकली ये आदमी कुछ भी नहीं है। तो ये सुनने के बाद thank you बोलता है और अपने मन में सोचता है कि ये जो CEO के अंकल हैं ये रूरू को हार्म पहुंचाना चाहते हैं करके। और फिर CEO बोलता है कि नहीं, CEO के अंकल बोलते हैं कि लिनवाई ये बहुत ही हार्ड है इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में सर्वाइव करना, तुम्हें और फ्रेंड्स बनाने चाहिए करके। और जो मेरा बड़ा बेटा है उसको अपना बिज़नेस आगे बढ़ाना है, उसको इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में आना है, तो तुम क्यों नहीं उससे मिल लेती हो, और यदि मिल लोगी तो अच्छा रहेगा क्योंकि मैं मुझे पता है कि कहीं वो फेल ना हो जाए करके। तो लिंगवाई जो है बोलती है कि आप जो है मेरी ज़बरदस्ती बहुत तारीफ़ कर रहे हैं, मैं तो एक छोटी मोटी एक्ट्रेस हूँ और मेरे को इन्वेस्टमेंट की कोई ज़रूरत नहीं है और मैं वो पर्सन भी नहीं हूँ जो किसी को एडवाइस कर सके। तो अंकल बोलते हैं कि लेकिन तुम दोनों का एज सेम है, तो यदि तुम लोग एक दूसरे के लिए टाइम निकालोगे तो अच्छा रहेगा। और तभी जो ये ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं वो बोलते हैं कि तुम लोग कंटिन्यू करो, हम लोगों की परवाह मत करो करके, हम लोग थोड़ा टायर्ड हो गए हैं, तुम लोग पार्टी में बाहर जा सकते हो। तभी अंकल अपनी टाइम देखते हुए बोलते हैं हाँ वाकई में लेट हो गया है, और बोलते हैं कि सॉरी आप लोगों को बॉदर करने के लिए। और अंकल जाने लगते हैं, उनके पीछे पीछे CEO भी जाने लगता है और दोनों एक दूसरे के पीछे पीछे निकलते हैं। और अंकल जो है वो CEO को एक तिरछी नज़र से देखता है और CEO भी अंकल को देखता है कि ये मतलब कैसे ये लोग एक दूसरे के साथ प्रिटेंड कर रहे हैं। तभी CEO पोलाइटली बोलता है कि मिस्टर एंड मिसेस ही हम लोग चलते हैं करके। और तभी वो यी को आंखों से इशारा करता है कि मैं तुम्हारा बाहर इंतज़ार करूँगा। ये समझ जाता है और बोलता है मैं वहाँ जल्दी आऊँगा। तो क्वीन भी बाय बाय कहती है और वो लोग निकल जाते हैं। और तभी यी को लगता है कि उसे भी उठना चाहिए और जैसे ही वो जाने वाला होता है दोनों ग्रैंड पेरेंट्स उसको रोक लेते हैं और बिठा देते हैं। तभी वो बोलते हैं कि ये तुमने कहा था कि तुम मेरे साथ चेस खेलोगे करके। तो ये सोचता है कि मैंने कब कहा था कि मैं तुम इनके साथ चेस खेलूँगा, पर अपने मन में सोचता है कि मैंने तो ऐसा कभी नहीं कहा था करके। और तभी सबके सब बोलते नहीं नहीं तुमने कहा ही था, तुमने कहा ही था। अब क्या होता है कि ये बहुत कंसंट्रेट करके चेस खेलने बैठता है और अपनी जो वो है गोटियाँ उनको इधर उधर घुमा रहा होता है और जो उसके ग्रैंडफादर हैं वो भी चेस खेल रहे होते हैं और सब चीज़ों को इधर उधर घुमा रहे होते हैं और बोलते हैं कि ये जस्ट गोमोकू की तरह है और तुम्हें पहले सोचना पड़ता है कोई भी चीज़ करने से पहले, केयरफुल रहने की ज़रूरत है, सीरियस रहने की ज़रूरत है और फोकस रहने की ज़रूरत है। और ग्रैंड मदर यी को बहुत अच्छे से देखती है और बोलती है कि तुम्हारी फैमिली, तुम्हारे पेरेंट्स सब कैसे हैं करके। तो ये बोलता है मेरे पेरेंट्स तो, और ग्रैंड मदर पूछती है कि वो कैसा कर रहे हैं, तो ये बताता है कि वो लोग ठीक हैं और वो लोग एक दूसरे को बहुत प्यार करते हैं और वो बहुत ही हैप्पी भी हैं। और ये लोग चेस खेलते रहते हैं और बातें करते रहते हैं। ग्रैंडफादर सोचते हैं कि हैप्पी है और ग्रैंड मदर बोलती है अच्छा ठीक है।
और फिर बोलती है कि क्या तुम हमें कुछ और भी अपनी फैमिली के बारे में बता सकते हो क्या? और मैं और तुम्हारे ग्रैंडफादर जो हैं वो बहुत ओल्ड पीपल हो गए हैं अब, और हम लोगों को जो इंटरेस्ट आता है वो यंग लोगों के साथ बात करने में ही सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट आता है। और ऐसा करके हंसने लगती है। और ग्रैंडफादर बोलते हैं कि ठीक है, तुम अपने पेरेंट्स के बारे में कुछ बताओ। तो ये बोलता है कि मेरे जो पेरेंट्स हैं वो नॉर्मल लोगों की तरह है और एक ऑर्डिनरी लाइफ जीते हैं वो लोग, और उनमें कुछ भी स्पेशल नहीं है करके। और हमारा जो घर है वो एक बहुत छोटा घर है और हम्बल सा घर है, और हमारे पास कभी भी ज़्यादा पैसे नहीं होते थे। और तभी ये सब फ्लैशबैक में याद करने लगता है कि कैसे उसकी फैमिली खुश रहती थी, क्योंकि वो लोग के परिवार में कुछ खास पैसे भी नहीं होते थे। तो बोलता है हमारे परिवार में बहुत कुछ है, लेकिन हमारा परिवार जो है बहुत ही कोज़ी सा है और बहुत ही वार्म सा है करके। तभी ये दादाजी भी सुनते हैं और ये बताता है कि जो मेरे फादर हैं उनका टेम्पर भी बहुत अच्छा है और वो कॉलेज में टीचर हैं और वो कई बार बहुत बिज़ी भी रहते हैं, पर वो हमारे लिए डिनर बनाते हैं और मेरे लिए और मेरी मामी के लिए डिनर बनाते हैं, वो भी रोज़ बनाते हैं। तो क्या कहते हैं, जो ग्रैंड मदर होती है उन्हें याद आता है कि कैसे उनकी बेटी ने किचन को जला दिया था। और तभी वो दोनों पेरेंट्स, ग्रैंड पेरेंट्स अपने मन में सोचते हैं कि उनकी बेटी को किचन से दूर रखना चाहिए। तो ये बोलता है कि मैं उन लोगों को मिस करता हूँ। और जब समटाइम जब डैड घर आते हैं तो मॉम को डर लगता था कि कहीं मैं भूखा ना रह जाऊँ, तो वो किचन में जाती थी और मेरे लिए खाना बनाने की कोशिश करती थी। तो ग्रैंड मदर जो होती है उनको थोड़ा वरी हो रही होती है, क्योंकि उनको तो पता है कि उनकी जो बेटी है वो किचन में खाना बना ही नहीं सकती। तो यही बोलता है फिर क्या, कुछ नहीं, वो किचन हमेशा जला देती थी, और ऐसा कह के हंसने लगता है और बोलता है कि ये बहुत ही फ़नी था। और डैड इतना डर गए थे कि उन्होंने मम्मी को किचन में जाने से हमेशा के लिए मना कर दिया। तो ग्रैंडफादर को पूछते हैं कि क्या तुम्हारी मॉम को फिर चोट आई क्या, वो थोड़ा बहुत जल गई? तो ये बोलता है नहीं, वो नहीं जली, क्योंकि उन्होंने सिर्फ स्टोव को बर्बाद कर दिया। वो बहुत ही स्मार्ट है, जैसे ही कुछ होता है वो पहले ही भागने लग जाती है। और तभी दोनों ग्रैंड पेरेंट्स सोचते रहते हैं कि ऐसा इसलिए है क्योंकि उसको किचन में कुछ भी तबाही करने के बाद भागने की आदत है, तो उसको एक्सपीरियंस है करके।
तो यही बताता है कि पहले वो लोग बहुत जगहों पे मूव करते रहते थे, एक जगह से दूसरी जगह पे, दूसरी सिटीज़ पे, और ये सब उन्होंने बहुत लंबे समय तक बहुत बार किया। पर किसी तरह वो इस सिटी में सेटल हो गए और यहाँ से मैंने अपना जूनियर हाई स्कूल किया। और मुझे ऐसा लगता है कि मेरे जो पेरेंट्स हैं वो यहाँ इसलिए सेटल हुई क्योंकि वो किसी का केयर करती हैं जो यहाँ पर रहते हैं करके। तो ग्रैंड मदर को थोड़ा सा सैडनेस फील होती है और वो सोचती है कि जब उनकी बेटी यहाँ है तो वो उनको विज़िट करने क्यों नहीं आई। तो यही बताता है कि जो मेरे फादर हैं वो ट्रैवल करते थे और हर विंटर में और समर वेकेशन में हमें हर जगह पे ले जाते थे घुमाने के लिए। हम लोग बहुत खुश रहते थे और उन्होंने कभी मुझे स्टडीज़ के लिए फोर्स नहीं किया और मुझे उन्होंने हमेशा बाहर का वर्ल्ड देखने दिया। तो हम लोग कई सारी जगहों पे गए हैं साथ साथ। मेरे जो ग्रेड्स थे वो कभी भी स्कूल में अच्छे नहीं आए और लेकिन मेरे डैड जो थे वो बहुत ही ज़्यादा जीनियस थे। तो जो ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं वो बहुत ही प्राउड हो रहे होते हैं ये सोच के कि ये के जो ग्रेड्स थे स्कूल में वो बिल्कुल अच्छे नहीं आए, इसलिए उनको बहुत प्राउड फील होता है क्योंकि उनकी जो बेटी थी वो भी पढ़ाई लिखाई में अच्छी नहीं थी। तो ग्रैंड मदर पूछती है कि तुमने कहा कि तुम्हारे पेरेंट्स एक दूसरे से प्यार करते हैं, तो क्या ये सच है? तो ये बोलता है हाँ ये सच है, वो दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं। और वो बोलता है कि उन दोनों की पर्सनैलिटी भी काफ़ी मिलती जुलती है, लेकिन जो मदर है मेरी वो अनरीजनेबल नहीं है और यदि थोड़ा भी कोई भी मेरे फादर और उनके बीच में झगड़ा होता है तो वो बहुत जल्दी सॉर्ट it out कर लेते हैं और एकदम हैप्पी लाइफ फिर से बिताने लगते हैं। और वो बोलता है कि समय के साथ मेरे पेरेंट्स का प्यार बढ़ता ही गया और मैं जो था उनके बीच में एक गूसबेरी की तरह था और जब से मैं छोटा था। ग्रैंडफादर सब कुछ सुनते हैं। तभी ग्रैंड मदर याद करती है कि ये एक अच्छी बात है, मैं और तुम्हारे ग्रैंडपा हमेशा लड़ाई करते थे जब से हमारी मैरिज हुई थी और हम लोग लेकिन अब एक दूसरे को प्यार करते हैं। तो ग्रैंडफादर बोलते हैं कि तुम क्या बात कर रही हो बच्चों के सामने, क्या ओल्ड वुमेन, तुम्हें कोई भी शेम नहीं है। तो ग्रैंड मदर हंसती है, बोलती है लेकिन ये बात तो सही है। तभी ग्रैंड मदर पूछती है कि अब ये तुम्हारे पेरेंट्स कैसे हैं? तो ये उनको तुरंत बताता है कि वो तो ट्रैवल करने के लिए चले गए हैं और उन्होंने मेरे सामने एक लेटर पटक के रखा था कि हमें फ्री का टिकट मिला है और हम इंटरनेशनल टूर पे जा रहे हैं और हम काफ़ी टाइम तक वो करेंगे, ट्रैवल करेंगे। तो मेरे डैड जब से रिटायर हो गए हैं तब से वो लोग काफ़ी फ्रीक्वेंट ट्रैवल करते हैं और उन्होंने ये कहा है मेरे पेरेंट्स ने कि उनको पूरे वर्ल्ड में ट्रैवल करना है और तब तक करना है जब तक उनके पाँव हाथ पैर चलना बंद नहीं हो जाते। और तभी ये अपने मन में सोचता है कि हालांकि सिर्फ उनके पेरेंट्स को ट्रैवल ही नहीं करना होता है, उसके पेरेंट्स एक्चुअली रूरू और यी को चाहते हैं कि एक दूसरे के साथ टाइम ज़्यादा स्पेंड करें, इसलिए भी वो इन दोनों को छोड़ के जाते हैं। और वो सोचता है कि डैड ने उसके एक बार कहा था ऐसा कि हमें एक साथ मतलब समय बिताना चाहिए। तभी लिंगवाई बोलती कि तुम्हारे पेरेंट्स की जो मेंटेलिटी है वो बहुत ही अच्छी है और वो लोग आराम से बाहर घूम सकते हैं और फ्रेश एयर को ले सकते हैं। तभी ग्रैंडफादर बोलते हैं कि ये तुम अब बहुत ही ज़्यादा ग्रोन मैन हो, क्या तुम्हारे पेरेंट्स को तुम्हारी शादी की चिंता नहीं होती क्या, और क्या तुम किसी को डेट कर रहे हो? तो ये फट से बोलता है कि नहीं नहीं, मैं किसी को डेट नहीं कर रहा हूँ। और ये भी बताता है कि मेरे पेरेंट्स ने मेरी शादी का मसला जो है पीछे रख दिया है जब से उसने रूरू को जन्म दिया है। और तो फिर वो लिंगवाई बोलती है कि ग्रैंडपा हम लोग इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में काम करते हैं तो हमें शादी करने की कोई ख़ास जल्दी नहीं है। तभी ग्रैंड मदर हंसते हुए बोलती कि लिन भाई तुम्हें समझ में नहीं आता, इनफैक्ट ग्रैंडफादर जो है वो तुमसे भी ये पूछ रहे हैं कि तुम शादी कब करोगी। और तभी ग्रैंडफादर बोलते हैं कि जो याओ फैमिली में वो लड़का है वो अच्छा दिखता है और मुझे लगता है कि वो तुम्हें भी पसंद करता है, तो तुम क्यों नहीं उस लड़के के साथ ज़्यादा समय बिताती हो। तो लिंगवाई बोलती है कि ग्रैंडफादर ग्रैंडमदर, मैं यी के पेरेंट्स से जेलस हूँ क्योंकि वो लोग एक ऑर्डिनरी लाइफ बिता सकते हैं और वो बहुत हैप्पी है। और वो ये भी बताती है कि मिस्टर याओ जो हैं वो बहुत ही अच्छे लड़के हैं, लेकिन उनकी जो फैमिली है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है और बहुत ही मतलब होता है ना बड़ी फैमिली उसके अंदर के प्रॉब्लम्स वैसे हैं। तो मैं उनसे शादी कर तो लूँगी लेकिन करने के बाद कभी भी केयर फ्री लाइफ को नहीं जी पाऊँगी, मतलब जैसा वो चाहेगी वैसा वो कभी कर नहीं पाएगी, तो मैं उस आदमी से शादी नहीं करना चाहती हूँ, ऐसा करके ये उस याओ को रिजेक्ट कर देती है। तभी ग्रैंडफादर बोलते ठीक है तुम्हारे डिसीजन का मैं सम्मान करूँगा करके, और बोलते हैं कि ठीक है याद रखना कि जब तुम्हें कोई पसंद हो तो अपने बॉयफ्रेंड को घर ज़रूर लेके आना करके। तो ग्रैंड मदर सोचती है कि वाकई में मेरे हस्बैंड कितना बदल गए हैं, पहले की अपेक्षा कितने कम ज़िद्दी हैं अब, काश कि ये अपनी लड़की के टाइम पे भी इतने कम ज़िद्दी हुआ करते।
और नहीं तो हमारी लड़की ऐसे भाग के नहीं जाती थी घर से। और तभी लिंगवाई बोलती कि ग्रैंडफादर ग्रैंडमदर आप लोगों को रेस्ट लेना चाहिए क्योंकि टाइम बहुत हो चला है और मुझे भी गेस्ट को बाहर भेजना है। तो ग्रैंडमदर बोलती कि हमने तो बहुत ही कम बात की और इतनी जल्दी टाइम बीत गया। और तो ग्रैंडमदर बोलती कि सॉरी हमने तुम्हारा बहुत सारा टाइम वेस्ट कर दिया, हम ओल्ड पीपल जो हैं वो ऐसी ही सब बातें करते रहते हैं। तो ये सांत्वना देता है कि नहीं, आपने कोई ज़्यादा टाइम नहीं बर्बाद किया है, और बोलता है कि मुझे अच्छा लगा बहुत सारी पिछली बातों को याद करके। तभी ग्रैंडफादर बोलते हैं कि तुम मुझको विज़िट करने के लिए आते जाते रहना। और ग्रैंडमदर भी बोलती है कि क्या तुम हमारे घर आओगे फ्यूचर में, हमें और भी स्टोरीज सुन रही हैं तुम्हारी फैमिली के बारे में। तो ये बोलता है ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं आऊँगा यदि मैं बिज़ी नहीं होऊंगा तो। अब क्या होता है, बहुत रात हो जाती है और तभी Ceo पूछता है कि इतनी देर तक तुमने उस रूम में क्या किया। और जो ये होता है कि वो बोलता है कि मुझे नहीं पता था कि मिस्टर ही और मिसेस ही इस तरह के लोग हैं, उन्हें मेरे साथ बात करना था और उन्हें यंग पीपल के साथ बात करना अच्छा लगता है, ऐसा उन्होंने मुझसे कहा। और वो लोग काफ़ी काइंड है, बहुत अच्छे लोग हैं और वो लोग बहुत फ्रेंडली भी हैं। और पहली बार जब मैं उनसे बात कर रहा था तो मुझे नर्वसनेस हो रही थी, पर फिर धीरे धीरे मेरी नर्वसनेस ठीक हो गई और उन्होंने मुझे ये तक कहा कि मैं उनको दोबारा विज़िट करूं। तो Ceo अपने मन में सोचने लगता है कि एक इतना बड़ा फिगर लाइक जैसे मिस्टर ई और मिसेस ई हैं, ये लोग बहुत ऊंचे ऊंचे बड़े बड़े लोग हैं, वो इतने बड़े लोग ऐसे स्ट्रेंज आदमी के लिए, ऐसे अननोन आदमी के लिए जो अभी तक फिल्म इंडस्ट्री में कुछ नहीं है, जिसकी कोई पहचान नहीं है, उसके लिए इतना सब कुछ क्यों कहेंगे और करेंगे करके। और तभी Ceo देखता है, उसको फ्लैशबैक हो रहा होता है कि ही और लिनवाई कैसे एक साथ खड़े थे। तभी वो सोचता है कि मैं पूछता हूँ, और वो पूछता है कि क्या तुम और लिंगवाई तो तुम दोनों कब साथ आए। तो करके जो ये रहता है वो थोड़ा सा शॉक में आ जाता है। और तो Ceo पूछता है क्या तुम दोनों एक दूसरे से क्लोज़ हो करके। और वो सोचता है कि क्या ये एक्चुअली में एक दूसरे को जानते हैं और क्या ये एक दूसरे मतलब गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड तो नहीं है करके।